मारी छोरिया छोरों से कम है के ये डायलोग सुनके आपके मन में एकी नाम आता होगा वो आता होगा गीता फोगाट का दोस्तो गीता फोगाट को तो आप जानते होंगे जिनोंने भारत के लिए पहलवानी करके पूरे भारत का नाम रोशन किया तो दोस्तो इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं गीता फोगाट की लाइव इस्टायल और बायोग्राफी के वारे में वैसे आपने इनके उपर बनी फिल्म दंगल तो देखी होगी लेकिन इस वीडियो को भी एंड तक देखना क्या पता दोस्तो आप इनके इस्ट्रगल से कुछ नया सीख जाए गीता का फुलने में गीता कुमारी फोगाट और इनका निकनेम है गीता गीता फोगाट प्रोफेशन से एक फ्री इस्टायल रैसलर है गीता फोगाट का जनम 15 दिसंबर 1988 को बलाली हर्याना में हुआ और 2021 की हिसाब से ये 33 साल की है दोस्तो गीता फोगाट का शुरुवाती जीवन इस्ट्रगल से भरा है जिंदगी में कैसे मुश्किल हालास से एक रास्ता बनाया इसका अच्छा उधारन एक गीता फोगाट है गीता अपनी बहनों में सबसे बड़ी है उन्होंने लड़का और लड़की के बीच भेदभाव को मिटाने की कोशिश करते हुए पहलवानी को चुना और दोस्तो गीता ने अपने पिता से ही पहलवानी सीखी और गीता ने अपने स्कूल की पढ़ाई अपने होमटाउन बलाली हर्याना से की जिसके बाद इनकी कॉलेज की पढ़ाई MDU रोह तक हर्याना से हुई दोस्तो गीता का पहलवानी में जाने के बाद उनके पास समय ही नहीं बचता था और ठक भी जाती थी इसके चलते इनकी पढ़ाई पर भी काफी असर पढ़ा अब बात करते हैं गीता फोगाट के करियर के बारे में गीता के करियर के शुरुवात 2009 Commonwealth Wrestling Championship है हुई जो उन्होंने 19 से 21 दिसंबर 2009 के बीच खेला और गोल्ड मैडल जीता और 2010 के Commonwealth Games में गोल्ड मैडल जीत कर गीता इंडिया की पहली गोल्ड मैडलिस्ट बन गई हुमेन रेसलिंग में और 2012 समर ओलमपिक के फीला एशियन ओलमपिक क्वालिफिकेशन टूनामेंट में गीता ने गोल्ड मैडल हासिल किया इसके बाद उनके जीत का सिलसला चलता गया उन्होंने जमानों को जूटा साबित कर दिया कि लड़किया लड़कों से कम नहीं है गीता ने नेता जी शुबास National Institute of Sports से कोच ओपी यादव से ट्रेनिंग ली और 2012 World Wrestling Championship में ब्रॉंज मैडल जीता और इसके साथ ही 2012 Asian Wrestling Championship में 55kg weight category में ब्रॉंज मैडल हासिल किया और फिर 2013 Commonwealth Wrestling Champion में 59kg weight category में सिल्वर मैडल जीता और 2015 में Asian Wrestling Championship में गीता ने 58kg weight category में ब्रॉंज मैडल हासिल किया और ये मैच लास वेगास में हुआ था दोस्तों जैसे कि आपको पता है गीता फोगाट और उनकी बहनों को लेकर उनके लाइफ जन्नी पर फिल्म दंगल बनी थी जिसमें आमिर खान, जायरा वसीम, फातिमा सना सेक थी और ये फिल्म सूपर डूपर हिट भी हुई और वहीं दोस्तों गीता फोगाट ने एज़ा कंटेस्टेंट फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी सीजन एट में पाटिसिपेट भी लिया है और गीता बिग बॉस सीजन इलेवन में भी गई थी एज़ा गेस्ट अपनी फ्रेंड हीना खान को सपोर्ट करने के लिए दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बताना गीता फोगाट आपको कैसी लगती है चलिए मिलवाते हैं आपको गीता फोगाट की फैमिली से तो इनके फादर का नाम है महावीर सिंग फोगाट और ये भी एक रैसलर थे और इनकी मदर का नाम है सोभा कौर और दोस्तों इनके एक ब्रदर भी है जिनका नाम है मोडू फोगाट दोस्तों मैं आपको बता दूग गीता फोगाट की तीन बेहने हैं और इनकी बहन का नाम है बबीता कुमारी फोगाट और ये भी एक wrestler है और दूसरी बहन का नाम है संगीता फोगाट और ये भी wrestler है और तीसरी बहन का नाम है रितु फोगाट और दोस्तों ये एक martial artist है वहीं बात करें इनके husband के बारे में तो दोस्तो इन्होंने 2016 में पवन कुमार से शादी की और ये भी एक wrestler है और इनका एक बेटा भी है जिनका नाम है अरजुन फोगाट वहीं बात करें गीता फोगाट के house के बारे में दोस्तो मैं आपको बता दूँ गीता फोगाट अपने husband के साथ हर्याना में ही रहती है वहीं बात करें गीता फोगाट के car collection के बारे में तो इनके पास car है range rover walk और इस car की price है 1.68 कडो रुपीज और दूसरी car इनके पास है dacia duster और इस car की price है 14 लैक रुपीज और लास्ट कार इनके पास है Toyota Fortuner और इस car की price देव 35 लैक रुपीज वहीं बात करें गीता फोगाट के income के बारे में तो दोस्तो गीता फोगाट की एक टूनमेंट की fee से एक कडो रुपे और ज़्यादा तर गीता फोगाट की income brand endorsement से होती है और ये कई सारे brand को endorse करती है अब बात करते हैं गीता फोगाट के net worth के बारे में तो दोस्तो इनका net worth है 22 कडो रुपे तो ये थी गीता फोगाट की live style वीडियो आपको वीडियो कैसी लगी हमें comment करके जरूर बताना और next वीडियो किस topic पर चाते हैं आप ये भी comment करके जरूर बताना अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो कर देना like अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को कर लेना subscribe और bell icon भी press कर लेना